So hello guys, welcome back to complete React JS tutorial in Hindi 2024. So guys, last हमने लेक्चर जो कंप्लीट किया था, so what is JSX and Babel in React, right? Because देखो हम React JS सीख रहे हैं ना, तो JSX बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है React JS का, क्योंकि हम जो भी एलिमेंट लिखते हैं, जो भी हम कोड करते हैं, वो JSX में ही करते हैं। ओके, तो प्लीज़ इस वीडियो को देख लेना कंप्लीट। एंड अगर आपने अभी तक playlist को या फिर बुक मार्क नहीं किया है तो यहाँ से आप इसको बुक मार्क भी कर सकते हैं, control shift B shortcut. And also अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना यार। तो इस React JS की कंप्लीट सीरीज़ में हम देख रहे थे कि हम कैसे components को क्रिएट कर सकते हैं, राइट। तो यार आपने देखे देखा होगा कि मैं फर्स्ट वीडियो से React एक component बेस्ड लाइब्रेरी है, React में component यूज़ होते हैं, तो एग्जैक्टली component है क्या? तो चलो अपने पुराने कोड पे चलते हैं। देखो लास्ट कोड ये था हमारा, एंड ये यहाँ ये रनिंग हो रहा है, बहुत लैग कर रहा है यार। Okay, so what is React JS components? So यार देखो, component in a React are the code blocks representing the UI elements. These blocks are reusable, independent like functions in JavaScript and are responsible for representing the element on the web page. कुछ भी समझ में नहीं आया तो चलो लाइव देखते हैं कि लाइव क्या हो रहा है। आगे बढ़ जा। ओके, तो देखो यार ये एक स्केलेटन है वेबसाइट का। स्केलेटन मतलब ढांचा। ओके, तो यहाँ पे क्या है आप देख सकते हो, एक हेडर है, एक main content, side bar, nav और फुटर। ज़्यादातर वेबसाइट्स में यही होता है। एक हम वेबसाइट पे लेंगे तो सबसे पहले उसमें एक हेडर होगा प्यारा सा, उसका मेन कंटेंट होगा, साइड बार रखना चाहो तो रख सकते हो, और एक फुटर तो होता ही होता है। मतलब ये तीन components तो होते ही होते हैं। देखो मैं component बोल रहा हूँ, ठीक। तो ये जो हेडर है ना, अब मुझे वो हेडर यूज़ करना है अपनी वेबसाइट के सारे पेजेस में। तो यार देखो मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं बार बार इस हेडर को क्रिएट करूँगा या अपने HTML code में पेस्ट करूँगा, ठीक है। तो मैं एक सिंगल हेडर बनाऊँगा, वेबसाइट में सब जगह यूज़ करूँगा उसे, सेम ऐसी फुटर के साथ। बट यहाँ पे अगर हम बात करें मेन कंटेंट की या साइड नेव बार की, इसको तो हम यार डायरेक्ट लिख सकते हैं ना पेज में, नहीं। अगर आप एक पेज बना रहे हो React JS के अंदर ना, तो एक बहुत ही शॉर्ट कोड आप लिख के अलग अलग पेजेस को इंपोर्ट करके बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हो component वाइज। इसकी एक लाइफ साइकिल भी होती है, कुछ टाइप्स भी होते हैं, वो हम धीरे धीरे करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये समझ में आया? नेक्स्ट चलते हैं, देखो एक और डिटेल में समझते हैं। डिटेल में समझना बहुत ज़रूरी है। Okay, so this is the web structure, वो भी वही एक तरीके से, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ मैंने पिंक वाला बॉक्स यूज़ किया है, ठीक है। यहाँ बहुत सारे पिंक वाले बॉक्स यूज़ करे हैं। यहाँ मैंने एक पर्पल बॉक्स यूज़ किया है एंड दो तीन यूज़ करे हैं यहाँ पे। ऐसी वाइट बॉक्स यूज़ करें हैं, ऐसी टेक्स्ट लाइन यूज़ करा है। तो यार ये component है मैं बार बार क्रिएट क्यों करूँ, ठीक है। जब मुझे एक बार क्रिएट करने के बाद मैं उसको रीयूज़ कर सकता हूँ अगेन एंड अगेन। React की सबसे बेस्ट फंक्शनलिटी यही है।
तो आप देख सकते हो मैंने एक पिंक कलर का वन component क्रिएट कर रखा है, टू क्रिएट कर रखा है, थ्री एक लाइन्स का component क्रिएट किया है और फोर एक वाइट बॉर्डर का या वाइट बटन, आप कुछ भी कह सकते हो, अभी तो एक स्केलेटन है ओनली, स्ट्रक्चर है ओनली, ठीक है। तो मैं इनको क्रिएट कर सकता हूँ। एक बार चलो लाइव वेबसाइट में देखते हैं, लाइव वेबसाइट में कैसे काम करता है। सबसे बढ़िया चीज़ खोलना है, यूट्यूब खोल लेते हैं। तो आप यूट्यूब में देख सकते हो यार, ऐसे ये वाला यूट्यूब मत देखो, दिमाग ख़राब हो जाएगा, यूट्यूब ग्लोबल चलते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये भी एक component ही है, स्केलेटन जो लोड हो रहा है इसका, ये भी एक component ही है। क्या क्या आता रहता है यूट्यूब पे यार। तो आप देख सकते हो इसके अंदर ये जो देखो बटन यूज़ हो रहा है ना, बटन कह लो, टैग कह लो, या इसको चिप कह लो, चिप कहते हैं वैसे ऐसे। तो आप देख सकते हो चिप बार बार यूज़ हो रही है यहाँ पे, है ना, जो ट्रेंडिंग चल रहा है। ये हेडर है इसका, ये साइड बार है, आप देख सकते हो यहाँ मैंने एक्सप्लेन करा, ये इसका साइड बार है। अब मैं इस पेज को ना, आपको अच्छी बात है बिना रिफ्रेश किए चल सकता है, तो यार क्या लगाया जाए, मिस्टर बीन लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये लोड हो गया पेज, है ना। हेडर इसका सेम रहा, साइड बार भी सेम रहा। तो मैं इसके साइड बार को बार बार यूज़ कर रहा हूँ एज अ component, ठीक है। हटाओ यार इसे, समझ में आ गया, ओके। तो ये होता है component. अब देखो component क्रिएट करने से पहले ना, देखो बहुत हो गई थ्योरी, समझ में आ गया तो मैं component क्या होते हैं, कितनी बार रीयूज़ कर सकते हैं और कैसे कैसे component वर्क करते हैं। बट क्रिएट कैसे करते हैं यार, reactjs में हम component क्रिएट कैसे करते हैं, उससे पहले हमें समझना पड़ेगा reactjs में component होते कितने टाइप के हैं। हाँ यार, component के टाइप भी होते हैं। <laughs> ओके नेक्स्ट स्लाइड। यार बड़ा घटिया सिस्टम चल रहा है इस समय, चलो कोई बात नहीं है। तो Function एंड Class Component, हमारे reactjs के अंदर दो तरह के component होते हैं, जिसमें function components and class components दोनों होते हैं। तो यार Class Component हम यूज़ करते थे लेगेसी इन reactjs, मतलब जब हम reactjs में स्टार्ट में हमने कोड करना स्टार्ट किया था ना, जब से reactjs स्टार्ट हुआ था तो हमने Class Component स्टार्ट किए थे। तो हम Class Component या component को एक्सटेंड करते थे, देन Class में हम क्रिएट करते हैं। जैसे आप देख सकते हो class welcome extend react dot component, right, and उसके बाद रेंडर। तो अब आप कह रहे हो यार ये तो बाद में लिखा है, पहले क्यों बता रहे हो? क्योंकि हम Class Component अब यूज़ नहीं करते इन अपडेटेड reactjs। अब हम क्या यूज़ करते हैं, फंक्शंस, फंक्शनल components. आप इंटरव्यू में जाओगे, ये डेफिनेट सी बात है, आपको पूछेगा ज़रूर कि फंक्शनल Class Component में डिफरेंस क्या है, ठीक है। आपको क्या कहना है, एक सिंपल सी इंटरव्यू की टिप्स दूंगा। अभी जो नेक्स्ट वीडियोस आने वाली है ना, उसमें reactjs इंटरव्यू क्वेश्चंस आएंगे, उसमें देख लेना कि कैसे बोलना है, क्या बोलना है। अब हम बात करते हैं Class Component हो गया, React Component एक्सटेंड करते हैं, इसकी लाइफ साइकिल भी होती है, वो नेक्स्ट हम लेक्चर में देखेंगे। Function component, what is function component? या JavaScript में आप Function क्रिएट करते हो, सिंपल आपने अलर्ट का Function क्रिएट किया या कुछ भी Function क्रिएट किया, Function कीवर्ड यूज़ करा, एंड देन उसके बाद आपने उस Function का नाम लिखा, पैरेंथेसिस लगाए एंड कर्ली ब्रेसेस लगा के उसके अंदर की डेफिनेशन देके उसको कॉल कर लिया। यही होता है Function. सेम फंक्शनल component होते हैं reactjs के अंदर, बस तरीके अलग होते हैं लिखने के थोड़े से।
तो हम इसको देखते हैं। Function Welcome नाम से एक बनाया मैंने, properties नेक्स्ट वीडियोस में समझेंगे, अभी इग्नोर करो उसे। देन कर्ली ब्रेसेस, देन उसके बाद return एंड यहाँ पे अपना component लिख दिया। तो ये होता है Functional component क्रिएट करने का तरीका। तो चलो यार थ्योरी कंप्लीट हो गई, अब चलते हैं हम कोड में अपने, है ना। मुझे ये component क्रिएट करना, कैसे क्रिएट करूँगा मैं? ओके, तो यहाँ पे ना आप अगर देखोगे ऐप था यहाँ पे एक, उसको एज इट इज़ कर देते हैं जिससे आपको समझ में आ जाए, ठीक है। ऐप था, तो इसको अगर हम रन करेंगे, कंपाइल हो रहा है, ओके रन हो रहा है परफेक्टली। अब हमें चलना है अपने कोड में। तो देखो वन हेलो React ये हमारे component में था, है ना, यहाँ पे। तो ये भी एक component ही है, ऐप डॉट जे एस ही component ही है। तो चलो अपना component क्रिएट करते हैं, कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये तो रेंडर वाला मेथड है ना। यहाँ पे हम अपने ऐप को रेंडर कर रहे हैं, create create root dot document dot get element by I D. नहीं समझ में आ रहा हो प्रीवियस वीडियो देखो, उसमें पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि क्या है इसका यूज़, कैसे काम करता है ये। तो चलो सोर्स में चलो। अच्छा देखो एक बैक, अच्छा देखो एक बेस्ट प्रैक्टिस बताऊं, सोर्स में एक फोल्डर बनाओ components नाम का। अब इसके अंदर component क्रिएट करो, बेस्ट प्रैक्टिस, ठीक है। अभी मैं नहीं कर रहा हूँ, बस अभी बताने के लिए कर दिया है ना, जिससे एक आपको क्लियरिफिकेशन रहे, भाई ये मेरे पेजेस हैं। सपोज ये ऐप डॉट जे एस मेरा पेज है, इंडेक्स डॉट जे एस मेरा पेज है, एंड ये मेरे components हैं। तो अभी तो मैं डायरेक्ट क्रिएट करके दिखाता हूँ। First rule when creating any component, capital में नाम रखो, एंड जे एस एक्स से बना सकते हो, जे एस से भी बना सकते हो, इट्स ऑन यू. तो हम इसको जे एस से लेके चलते हैं, हेडर डॉट जे एस। अब इंडेक्स डॉट जे एस में हमारा ऐप कॉल हो रहा है, ठीक है, तो हम ऐप के अंदर ही अपना हेडर कॉल करें। अब हेडर को बनाना कैसे है, सबसे पहले React में काम कर रहे हैं तो React हमें इंपोर्ट करना होगा, तो इंपोर्ट React फ्रॉम React. तो जैसे कि हमने अपने स्क्रीनशॉट में देखा था, है ना, स्टाइल में Function, अब वो यार हेडर नाम से दे दो क्योंकि हेडर नाम से फाइल है, H E A D E R header parenthesis curly braces, and उसके बाद यहाँ पे हमें करना है return. Return में क्या देना पड़ेगा हमें, यहाँ पे h1 एंड यहाँ पे hello I am header, header नहीं हेडर, ओके। एंड इसके बाद सबसे बढ़िया लाइन एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट Function का नाम, ठीक है। अब ये मत लगा देना इसके आगे क्योंकि ये तो Function की कॉलिंग हो जाएगी, हमें Function कॉल का करना है, हमें एक्सपोर्ट करना है।
बेस्ट प्रैक्टिस के लिए सेमी कॉलन लगा के चलो, <laughs> ज़्यादा बढ़िया रहता है। अब ये आप देख रहे हो कि यहाँ पे यार मैंने Function फ्रेगमेंट यूज़ नहीं करा, React फ्रेगमेंट यूज़ नहीं करा। React फ्रेगमेंट क्या होता है बता दूँ दोबारा, लास्ट वीडियो में बताया था, ये यार फ्रेगमेंट होता है। अगर आपको कोई भी टैग नहीं लगाना है, क्योंकि React के अंदर आपको कोई भी एलिमेंट एक पेरेंट टैग के अंदर रिटर्न करना होता है, डबल डबल टैग जैसे ये मैं लिख रहा हूँ, है ना, ऐसे नहीं लिख सकते हो, एरर आ जाएगा, आ ही रहा है, ठीक है। तो अगर आप सिंगल एलिमेंट रिटर्न कर रहे हो, जैसे कि मैंने पहले बताया था, सिंगल एलिमेंट रिटर्न कर रहे हो ना, तो फ्रेगमेंट की ज़रूरत नहीं है और सिंगल टैग में आपका काम हो जाएगा, सिंगल एलिमेंट में। ओके, तो अब इसको एक बार चला के देख लेते हैं। ऐप के अंदर हम गए तो ऐप भी एक component ही है, है ना, Function है, ऐप ये भी एक component ही है। अब इसको यूज़ कैसे करना है, यहाँ पे यूज़ करने का तरीका बताओ, सिंपल। तो देखो सबसे पहले हम करेंगे इसको इंपोर्ट। इंपोर्ट कैसे करेंगे, इंपोर्ट लिख दिया हेडर, और कहाँ से आएगा, हेडर में से, फ्रॉम हेडर। अब बात करते हैं यहाँ पे कि हमने यहाँ पे एक्सटेंशन नहीं दी कुछ भी, तो यार देखो दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो। जे एस एक्स में लिखो, जे एस में लिखो, React अपने आप समझ जाएगा भाई JavaScript की फाइल लिख रहे हैं, reactjs में काम कर रहे हैं, तो होना चाहिए ये, है ना। तो अब इसके बाद यहाँ पर रिटर्न करना है, तो आप देखो ये सब ब्रैकेट में कर रहे हो, तो ये आपको दो तीन एलिमेंट रिटर्न करने हैं। तो यहाँ पे पहले तो मैं लिख देता हूँ h1 माई ऐप, है ना, या h1 रहने दो यार, पी, पी टेक्स्ट चलते हैं ना, वो भी h1 ही है, माई ऐप, है ना। अब इसके बाद मुझे यहाँ पे component, component को इंपोर्ट करना है। देखो अभी तो डिम क्यों है ये पता है, क्योंकि हमने इसको इंपोर्ट नहीं किया है। तो हम यहाँ पे हेडर कॉल करेंगे, एज इट इज़ ये हेडर आपका आ जाएगा। ऐसे भी कर सकते हो वैसे। अब बताओ ये एरर क्यों आ रही है, ध्यान से सुनोगे तो पता चल जाएगा एरर क्यों आ रही है। एरर गई बिकॉज हमने यहाँ पे फ्रेगमेंट लगा दिया, राइट। ओके, कंपाइल किया, कंपाइल सक्सेसफुल हो गया। यहाँ पे वार्निंग आ रही है कि एच का कोई यूज़ तो कर लूँ मेरे भाई, वरना हटा दो एच को, सिंपल, ठीक है, वार्निंग चली गई। ओके, तो आप देख सकते हो वैसे भी ये हॉट रीलोड है, अपने आप रीलोड होता हो जाता है। तो हेलो आई एम हेडर, यार मैंने हेल लिख दिया था क्या, ओ sorry my bad. Hello I am header, इसके नीचे my simple, sober, your first component has been created. अब ये तो हेडर हो गया, अब मुझे एक फुटर क्रिएट करना है। सिंपल यार, सोर्स में जाओ, न्यू फाइल पे क्लिक करो, फुटर डॉट जेएस, और यहाँ पे वही काम करना है सिंपल। सबसे पहले करेंगे इंपोर्ट, फिर करेंगे React, है ना, function footer parenthesis and then day, and उसके बाद रिटर्न, एंड उसके बाद यहाँ पे डाल दो अपना टैग। तो यहाँ क्या डाल सकते हैं हम, H four hello sorry bye bye, I am footer, header से शुरू हुए, फुटर पे ख़त्म हो गए। तो अब यार ये आया तो है नहीं क्योंकि हमने इसे इंपोर्ट ही नहीं किया है। अब देखो यार ऐप में आप यहाँ पे भी इंपोर्ट कर सकते हो, क्योंकि component आप React में जहाँ भी रेंडर हो रहा है ना उसके पहले कहीं भी इंपोर्ट करो कोई इशू नहीं है। बट एक तमीज़ होती है, है ना, एक तमीज़ होती है। तो ऐप के अंदर ही हम इसे इंपोर्ट करेंगे जिससे हमारा एक प्राइम स्ट्रक्चर रहे। अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, इंपोर्ट नहीं करता हूँ, मैं डायरेक्ट उसको सजेस्ट करता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ रहा है फुटर, है ना। तो मैं इसको कॉल कर लूँगा, सॉरी ऐसे नहीं, ऐसे, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे इसको इंपोर्ट करना है। अब इसमें पार्ट कौन सा रह गया जिससे इंपोर्ट नहीं हो रहा है, एक्सपोर्ट। गलती करने का रीज़न यही है कि जिससे आपको समझ में आए। तो एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट फुटर, ये क्या है, इंपोर्ट करना, ये क्या है, एक्सपोर्ट करना। एंड अगर यहाँ पे दो तीन Function लिखे हुए हैं, फुटर व टू, ठीक है, I am footer two, and आपको कौन सा यूज़ करना है वहाँ पे, जो आप एक्सपोर्ट करोगे। जैसे मैंने फुटर एक्सपोर्ट कर दिया, दो Function लिखे हैं बट मैंने दो इंपोर्ट किसको, एक्सपोर्ट किसको किया है, फुटर को। अब मैं यूज़ कैसे कर सकता हूँ यहाँ पे, डायरेक्ट टाइप करो, देखो आ रहा है फाइल का नाम आपका फुटर, कंप्लीट, खत्म, हेडर फुटर दो कॉल हो गई। अब देखो footer two is defined but never used, ये वार्निंग आ रही है इस फाइल में से। तो आप देख देख सकते हो, hello I am header, my app, bye bye I am footer. समझ में आया? तो यार ये होता है component को क्रिएट करना, इंपोर्ट करना एंड यूज़ करना। एक React JS के प्रोजेक्ट में आप अनलिमिटेड component बना सकते हो, अनलिमिटेड। तो इसका नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्या होने वाला ना, जैसे मैंने कहा था फर्स्ट सीरीज़ में अपनी कि यार एक प्रोजेक्ट बनाएंगे, इतनी सी चीज़ को लेकर प्रोजेक्ट बनाएंगे, ज़्यादा ज़्यादा नहीं, जिससे एटलीस्ट आपका रिवीजन हो जाए फर्स्ट से लेकर एंड तक का, कि हमने एट the at the rate क्या किया अब तक, क्या हमें वैल्यू ऐड हुई हमारे लाइफ में, है ना। बेसिक केस वैल्यू ऐड करना ही है, डेट पे जाना नहीं, sorry. Okay, so hello I am header, my app, bye bye I am footer. Component create करना हो गया, यूज़ कैसे करते हैं, एक्सपोर्ट कैसे करते हैं, डन। अब इसके बाद हम क्या सीख सकते हैं यार, इसके बाद जो मेन काम आएगा ना वो आएगा component लाइफ साइकिल। क्योंकि जब तक आपको ये नहीं पता ये component क्रिएट कैसे हुआ, रेंडर कैसे हुआ, ये कैसे, वैसे देखो फिजिकली हम देखें ना साफ दिख रहा है, साफ कैसे component क्रिएट हुआ, हम कैसे यूज़ कर सकते हैं ऐसे, है ना, यहाँ पर साफ दिख रहा है कि रूट में कौन कौन से एलिमेंट है। बट इसकी एक लाइफ साइकिल होती है मेरे भाई, वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो तब तक के लिए ना सब्सक्राइब तो कर ही लिया है, नहीं किया तो कर लो। एंड playlist को कंप्लीट देखने के लिए बुक मार्क करना है तो ऑलरेडी कर लिया होगा ना। अब देखो ये चौथा लेक्चर भी यहाँ पे आ जाएगा कल, या लेक्चर आते जाएंगे, है ना, सारे लेक्चर आते जाएंगे। एंड कोई भी अगर प्रॉब्लम आ रही है ना, कमेंट करो। एन पी एम इंस्टॉल करने में, नोड इंस्टॉल करने में, वैसे तो बहुत प्यारे तरीके से बताया था, नहीं आनी चाहिए, बट देखो वर्जन सिस्टम का किसी का नहीं पता, किसका सिस्टम कुछ भी हो सकता है, तो बता देना, है ना। सो, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ये समझ में आ गया कैसे क्रिएट होते हैं, एक्सप्लेनेशन समझ में आ गई कि कैसे काम करता है, Function component क्या होते हैं, Class component क्या होते हैं, तो I think इनफ है आज के लिए, है ना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।